खुसी बुटिक चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, घंटी दबाईए, ओल पे कलिक कीजिए, लेटेस्ट डिजाइन के वीडियो सबसे पहले देखने के लिए मैं सरमिला फकेडिया, आप देखरे हैं खुसी बुटिक, आज के इस वीडियो में आपको गोल गले में गुम पाइपिल लगाना बताऊंगी तो देखिए ये मैंने कुर्ती कटिंग कर लिया है और इसका गला भी मैंने कटिंग कर लिया है आप चाहे बुकरम या पेस्टिंग कुछ भी लगा सकते हैं इसमें और पट्टी बनाने के लिए मैंने ये कटिंग कर लिया है और देखिए इसमें जो गेरे की कड़ाई है कुर्टी में इस तरह की मेचिंग का मैंने ये कपड़ा लिया है इस कपड़े से हम गोल गले में गुम पाइपिन लगाएंगे आप ये सोच रहे हैं कि मैंने ये कुर्ती कटिंग कर ली है लेकिन ये इसके गेरे की कड़ाई तो यहीं पे रह गई है तो इसके ये कारण मैं आपको बता दूं कि इस कड़ाई को हमें यहां से कटिंग करके और गेरे के उपर जॉइंट करना है क्योंकि इसमें गेरे-गेरे की कड़ाई है गले की कड़ाई थी नहीं तो यहां से यह पट्टी कटिंग करके और जब हम कुर्टी रेडी कर लेंगे तो गेरे के उपर चिपका लेंगे पाइपिन लगा के आपको सिलाई कोर्स के बारे में जनकरी दे देती हूँ huhु फैपको एक कुर्टी की कटिंग चाहिए तो इसमें एक पीस का 500 रुपे और अगर आप दो कुर्ती की कटिंग मंगवाना चाते हैं तो इसमें आपको 800 रुपे में मिल जाता है और दो से ज़्यादा पांस तक मंगवाते हैं तो आपको 1100 रुपे में मिल जाते हैं और इससे भी अगर आप ज्यादा मंगवाना चाते हैं तो 2000 रुपे में आपको 10 पी तो आपको सिर्फ कागज रखके और कपड़े की कटिंग करना है और स्टीचिंग के निशान भी हम आपको लगा के देंगे कि उसी निशानों पे आप स्टीचिंग करेंगे तो आपकी कुर्ती की जो फिटिंग है वो बिल्कुल प्रफेक्ट आएगी तो इस तरह के पैटरन आप मंगवाने के लिए इसी नंबर पेकोल करके जनकरी ले सकते हैं वीडियो पसंद आए तो प्लीज एक लाइक जरूर कर देना और चैनल को जिन्हों सब्सक्राइब ने किया तो खुसी बटिक चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर से कर लेना देखिए जैसे हम सिंपल गल अब देखिए अंदर जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसको कटिंग कर देंगे बुक्रम के बराबर रखेंगे कटिंग अब यहाँ पे एक सिलाई लगा लेंगे इस कपड़े की पाइपिन लगानी है तो पाइपिन के लिए मैंने इरेब पटी कटिंग कर ली है और यहाँ पे मैंने जोड़ लगा लिया है इस तरह से इरेब पटी को डबल फोल्ड कर लेंगे और यहां पे रखेंगे जहां पे हमने शिलाई लगाई है इसके बिल्कुल किनारे पे रखेंगे और जैसे हम यहां पर सिलाई लगाएंगे पाइपिन के जितना कपड़ा छोड़के तो यहां जो हमने पहले सिलाई लगाई है बिल्कुल इसके उपर उपर सिलाई लगानी है इस तरह से हमने पाइपिन के राउंड की सिलाई कंप्लेट कर ली है अब देखिए हमने यह कुर्टी का गला कटिंग कर लिया है इसके उपर पट्टे को हम इस तरह से उल्टी साइड से रखेंगे ऐसे और यह जो सिलाई हमने पाइपिन के लिए लगाई है इस पट्टे के उपर जैसे हमने दो सिलाई लगा लिए है पहली सिलाई कपड़े के उपर और बुकरम के उपर लगाई है दूसरी पाइपिन के उपर लगाई है इस सिलाई के उपर उपर हम सिलाई लगा लेंगे अब देखिए पट्टी को इस तरह से हटा के देखेंगे यहाँ पर पाइपिन बिल्कुल बराबर बराबर सिलाई में आई है अब इसमें कट लगा लेंगे पूरे राउंड में कट लगा लेने है अब देखिए पट्टी को इस तरह से मोड लेंगे और इसके उपर सिलाई लगा लेंगे पट्टे को अंदर की साइड मोड़ेंगे तो जो हमने कट लगाई है ये पट्टे की साइड होने चाहिए इस तरह से बैक साइड में राउंड को मोड़ेंगे अब देखिए पट्टी खुद ही मुड़ रही है बाहर की साइड इसको हमें अंदर की साइड मोड़ना है ये अंदर की साइड भी खुद ही मुड़ जाती है इस तरह से अब इसकी किनारी पे एक सिलाई लगा लेंगे अब देखिए हमने गले में गुम पाइपिन लगा दी है इस तरह से अंदर की साइड भी नहीं दिख रहा है एक्स्ट्रा कपड़ा और इस साइड भी हमने गुम पाइपिन लगा दी है अगर आप दो पाइपिन लगाना चाते हैं जैसे ये पट्टी हमने अंदर की साइड मोड़ी है इसको आप बाहर मोड़ना चाते हैं तो एक पाइपिन यहाँ पे भी अटैच हो जाती है हमें इसको उल्टी साइड से लगाना है और सीधी साइड मोड़ना है और यहां पे भी एक पाइपिन लगा के हम अगर बाहर की साइड मोडेंगे तो इसमें दो पाइपिन वाला ये गला बन जता है इस तरह से मैंने गोल गले में गुम पाइपिन लगा दी है अगर आपको गोल गले पे लेस लगाने का वीडियो देखना है तो ये रहा वीडियो यहां से क्लिक करके देख लीजिए और खुशी वुटिक चैनल को सस्क्राइब जरूर से कर लीजिएगा मैं मिलते हैं अगले वीडियो में